हेलो फ्रेंड तो आज मैं आप लोगों के साथ ना कच्चे आम की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। कच्चे आम की तो आप लोगों ने बहुत सारी रेसिपी बनाए होंगे, खाए होंगे, बट आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही इजी तरीके की एक सिंपल सी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो इसके लिए हमने यहाँ पे तीन आम लिए हैं और इसे अच्छी तरह से धुल मतलब धो लिया है। अब धोने के बाद क्या करना है ना कि एक बड़ा सा बर्तन लेना है और उसमें एक गिलास के बराबर पानी डालना है और पानी डालने के बाद एक एक करके सारे आम को इसमें डाल देना है। और डालने के बाद ना अब इस पतीले को ना हमें गैस के, गैस पे रखना है। तो इसे गैस की तरफ़ लेकर चलते हैं। तो हमने यहाँ पे गैस पे रख दिया है और गैस को ऑन कर दिया है और इसे हमें 20 मिनट के लिए अच्छी तरह से पकाना है। तो 20 मिनट के बाद ना ये बिल्कुल अच्छी तरह से पक चुका है, यानी कलर चेंज हो चुका है और ये सॉफ्ट भी हो चुका है। तो अब इसे हमें क्या करना है ना कि एक प्लेट में निकाल कर थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। तो ये बिल्कुल अच्छी तरह से ना ठंडा हो चुका है। तो अब हमें इसे क्या करना है ना कि अब एक एक बड़ा सा बर्तन लेना है और बर्तन लेने के बाद ना अब इसको हमें छिलके को उतारना है मतलब निकालना है। ये बहुत ही इजी तरीक़ा से निकल जाएगा क्योंकि हमने उबाला था ना तो ये बिल्कुल अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुका है तो बहुत ही ईजिली ये छिलके को मतलब निकल जाएगा। तो ऐसे करके छिलके निकाल लेना है और निकालने के बाद जो इसमें गुठली हो है ना, उसको ऐसे निकाल लेना है। निकालने के बाद हमें फिर से एक चम्मच लेना है और चम्मच लेने के बाद ना ऐसे कर कर के सारे जितने भी इसमें है ना वो उसे ऐसे करके सारे को निकाल लेना है। बहुत ही इजी है। एक बार ऐसे आप लोग इस तरीके से इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। तो सारे आम को ना हमने ऐसे ही करके निकाल लिया है और निकालने के बाद ना अब यहाँ पे हमें एक कप पानी डालना है। अभी फ़िलहाल हमें एक ही कप पानी का भी यूज़ करना है और पानी डालने के बाद ना अब इसे हाथों से ऐसे मसलना है, क्योंकि अब यहाँ पे हमें हाथों का ही यूज़ करना पड़ेगा। तो अच्छा हाथों से अच्छी तरह से इसे ऐसे मसल मसल के मतलब ऐसे कर देना है। तो फ्रेंड, अगर आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ फ्रेंड वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही में बेल आइकन है उसे प्रेस कर ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और उसके बाद, करने के बाद ना जो गुठली है ना उसे हमें बाहर निकाल लेना है। तो गुठली को हमने बाहर निकाल लिया है तो ये बहुत अभी गाढ़ा लग रहा है। तो अभी हमें फ़िलहाल अब यहाँ पे ना हमें एक कप और पानी का यूज़ करना है। तो हम यहाँ पे एक कप और पानी डाल देते हैं और डालने के बाद ना अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो मिक्स करने के बाद ना अब यहाँ पर हमें एक चम्मच भुना हुआ जीरा और मिर्ची पाउडर को यहाँ पे डालना है ताकि इसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा आए। उसके बाद ना अब यहाँ पे थोड़ी सी हमें काली मिर्च का पाउडर डालना है।
इसके साथ ही इसमें जाएगा थोड़े से नमक। और नमक डालने के बाद ना अब इसे हमें थोड़ा सा मिक्स कर लेना है। और मिक्स करने के बाद ना अब तो ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। तो अब मिक्स करने के बाद अब बारी आती है इसमें चीनी डालने की। तो हमने यहाँ पे एक कटोरी भर के चीनी का यूज किया है। आप अपने हिसाब से मीठा कम या ज़्यादा कर सकते हो। तो चीनी डालने के बाद ये अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो फ्रेंड हमारी ये aam panna की रेसिपी बिल्कुल रेडी है। तो फ्रेंड आप लोग एक बार ज़रूर इस तरीके से बनाकर देखना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। अब इसे हमें एक ग्लास में ना निकाल लेना है। तो फ्रेंड अगर आप लोगों को हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ फ्रेंड वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही में बेल आइकन है उसे प्रेस करें ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।